दोस्तों यहाँ आप देख रहे हैं एक घर बनाया जा रहा है और घर को पूरा यहाँ पे जो हमारा प्लिंथ लेवल तक दीवार होती है उसको प्लास्टिक से कवर कर दिया गया है। तो ये कुछ आपको नया देखने को मिल रहा होगा। और ये है क्या चीज़, आखिर ऐसा क्यों किया गया है, इसके पीछे क्या रीज़न है और क्या ये करना सही है, सब कुछ मैं इस वीडियो में डिटेल में बताऊंगा। यहाँ देखिए जितने भी हमारी प्लिंथ बीम तक, अब ये पहले क्या है कि नीचे से उठाया गया, अब रोड के लेवल से दो से तीन फीट आप देख रहे हैं ऊपर दीवार को किया गया है और ऊपर करके अब इसके ऊपर dpc डाला जाएगा, तब वहाँ से अपना मिट्टी की भराई करके फिर dpc डाली जाएगी। तो अब dpc आपकी हो जाएगी, फिर आप ऊपर की दीवार उठाएंगे तब आपका घर का निर्माण होगा। तो क्या ये आप जैसा देख रहे हैं यहाँ पे कि जितनी भी यहाँ पे दीवार नीचे से उठाई गई है, सबको यहाँ पे जो प्लास्टिक, मोटी वाली प्लास्टिक होती है, polythene sheet होती है, जिसको हिंदी में हम तिरपाल भी बोलते हैं, तो क्या वो पन्नी बोलते हैं, तो उससे ये पूरा आप देखिए कि कवर किया गया है। साइड की आपको एक भी दीवार यहाँ पे नहीं देखने को मिलेगी, आप देख सकते हैं कि पूरी कवर कर दी गई है ऊपर तक। उसका ऊपर जहाँ पे अब यहाँ पे इसका प्लिंथ बीम कह ले या फिर dpc कह ले जो डालनी है, वहाँ तक इसको कवर कर लिया गया है। ऊपर आपको थोड़ा सा इसमें दिखाई दे रहा होगा कि बीच में गैप रखा गया है और ये पूरा कवर कर दिया गया है। जब ये एक जगह ये कंस्ट्रक्शन हो रहा था तो वहाँ मैं गया, वहाँ मकान मालिक से पूछा कि आखिर ये ऐसा क्यों किया गया है। और इससे पहले भी आप देखें, ये मैं आपको दिखाया था, इससे पहले आपको वाइट कलर के पन्नी में प्लास्टिक में एक और जो घर बन रहा था वहाँ पे भी सेम यही कंडीशन था। तो जब मैं यहाँ जानना चाहा तो मुझे ये पता चला कि ये polythene sheet ये सोच के लगाए हैं कि इनके घर में सीलन नहीं आएगा, क्योंकि जब ये मिट्टी भरेंगे साइड साइड से, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दीवार में यहाँ पूरा वाटर घोल जो होता है सीमेंट का स्लरी वो चढ़ाया गया है, फिर polythene sheet ऊपर से लगाई गई है। तो इनका कहना था कि जैसे छोटे-छोटे ये बॉक्स बन गए, यानी कि जैसा इनका नक्शा है उसी के हिसाब से ये नीचे से भी दीवार उठा के ला रहे हैं अपने यहाँ पे, इसके ऊपर अब इनको dpc डालनी है वहाँ तक। तो ये छोटे-छोटे हिस्से में जब यहाँ पे अब मिट्टी भरेंगे तो ये कह रहे हैं कि मिट्टी जो है वो हमारे दीवार के साथ जब ये सटेगा, यानी कि दीवार के में टच होगा, तो अगर मिट्टी में वहाँ पे मॉइस्चर होगा तो हमारा वो दीवार मॉइस्चर को नहीं उठाएगा, तो इस तरीके से हमारे घर में सीलन नहीं आएगी। तो क्या ये सही है? क्या ये सही में ऐसा कुछ हो सकता है कि इतनी आसानी से हम सीलन को रोक सकते हैं? फिर हम घर में तरह तरीके का उपाय क्यों करते हैं सीलन को रोकने के लिए? हम इतने सारे पैसे क्यों खर्चे करते हैं? फिर हम यही काम ना कर लें। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो आप ये देख रहे हैं ये बिल्कुल गलत तरीका है। ये समझिए कि ये आ, कहीं पे एक दो लोगों ने किया, फिर वो सफल हुआ नहीं सफल हुआ, लोग के दिमाग में आया वो यहाँ पे polythene sheet डलवा लिए। अब देखिए कि यहाँ पे कितने सारे जो भी छोटे-छोटे सेक्शन बन रहे हैं सभी जगह यहाँ पे polythene sheet लगाई गई है। यहाँ तक कि polythene sheet को ऊपर से कील से आ, अच्छे से स्क्रू से उसको पेच को टाइट भी किया गया है ताकि polythene sheet वहाँ से हटे नहीं। और साथ में उस polythene sheet के नीचे जो दीवार है उस पर मैं जैसे आपको बताया कि सीमेंट की स्लरी यानी जो घोल है वो भी लगाई गई है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये बिल्कुल गलत तरीका है। ये क्या है कि polythene sheet आप लगा देंगे और आप ये तो polythene sheet आप साइड से आप लगाए ही हैं और ऊपर से भी दीवार के ऊपर पे भी आप polythene sheet पूरा ऊपर कवर कर दिए हैं। तो एक चीज़ बताइए कि फिर इस दीवार के ऊपर हम dpc डालें या प्लिंथ बीम डालें, कुछ तो डालेंगे, फिर इसके ऊपर हम दीवार बनाएंगे। तो polythene sheet आपके dpc या प्लिंथ बीम यानी जो भी कंक्रीट का मेंबर होगा उसको आपके नीचे की दीवार के साथ कहाँ पे वो अटैच करेगा, कहाँ से वो बॉन्डिंग बनाएगा, वो तो बिल्कुल अलग हो जाएगा। वो नीचे का सेक्शन अलग हो जाएगा, ऊपर का सेक्शन अलग हो जाएगा, दोनों के बीच में गैप रह जाएगा। अभी आगे आपको और भी डिटेल में बताऊंगा कि इसका सही तरीका क्या है, सही से कैसे करना है। देखिए, एक तो पहला चीज़ ये कि वो हो सकता है, दूसरा ये कि साइड से जो मिट्टी आप डालते हैं तो दीवार के में आपको वहाँ पे आप पूरा प्लास्टिक से कवर कर देते हैं, तो फिर होगा क्या कि दीवार में जब ऑक्सीडेशन होगा, यानी जब उसमें से गैस निकलेगा, हीट ऑफ हाइड्रेशन होगा गर्म, तो वो क्या होगा कि उस पन्नी के नीचे ही रह जाएगा। तो वहाँ पे क्या होगा कि बहुत सारा स्टीम यानी वाष्प जो होता है वो क्रिएट होगा, जो कि दीवार को कमज़ोर करेगी, क्योंकि दीवार को प्रॉपर ऑक्सीजन मिलनी चाहिए। तो दीवार को हवा नहीं लगेगा, ऑक्सीजन नहीं मिलेगा, तो दीवार अपने स्ट्रेंथ को कैसे गेन कर पाएगा, वो मजबूती कैसे मिलेगी। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको करना क्या है कि जब भी आप नीचे से दीवार उठा रहे हैं, जैसे यहाँ देखिए कि नीचे से अब दीवार उठा ली गई हमारा dpc के लेवल तक। जब दीवार उठा ली गई तो अब इसके ऊपर आपको सीधा क्या करना था कि dpc यहाँ पे डल, डालनी थी। dpc आप दो इंच मोटा जो कंक्रीट का लेयर है वो डालते हैं, उसमें आपको स्टील देने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप एम फिफ्टीन ग्रेड का dpc मसाला बनाइए, उससे dpc डाल दीजिए। dpc आप रोड के लेवल से करीबन दो से ढाई फीट ऊपर रख सकते हैं। dpc डालने से ये होता है कि जब जो नीचे का हमारी दीवार होती है बीच में हम dpc देते हैं, फिर अब इसके ऊपर हम वाटर प्रूफिंग करके तब ऊपर की दीवार उठाते हैं, तो dpc हमारे घर में सीलन आने से रोकता है। तो कभी भी dpc में आपको वाटर प्रूफिंग केमिकल आती है वो यूज करनी है, कोल्टार यूज करनी है। अब जैसे प्लास्टिक का लगाया गया है, यहाँ मैं आपको एग्जांपल दिखा देता हूँ। जैसे आपने देखा, मैं बाहर से दिखा रहा हूँ इस दीवार को कि यहाँ पे ये प्लास्टिक बिछाई गई है, अंदर से भी पूरी दीवार कवर थी, ऊपर से भी आप पूरा प्लास्टिक भी लगा देते हैं, तब ऊपर से ये कंक्रीट का आप लेयर देख रहे हैं कि कंक्रीट की लेयर डाली गई है dpc के तौर पे। तो वहाँ पे देखिए कि वो प्लास्टिक लगाने से आपके दीवार में, आप कंक्रीट में और नीचे की दीवार थी उसमें गैप आ गया है। तो आपको वहाँ पे क्या है कि वाटर प्रूफिंग केमिकल या कोल टार वगैरह होता है वो यूज करना है। अब यहाँ पे और मैं आपको क्लियर दिखा दूँ तो आप देखिएगा कि यहाँ से वहाँ तक पूरा जो है, यहाँ पे आप देखिए कि नीचे से ये दीवार हमारी आई है और फिर बीच में उस दीवार के ऊपर यहाँ प्लास्टिक लगाई गई है। प्लास्टिक के ऊपर यहाँ पे आपको dpc की पतली दो इंच, डेढ़ से दो इंच की लेयर दिखाई दे रही होगी कंक्रीट की। ये देखिए, उसके नीचे आपको ये पन्नी दिखाई दे रही है, प्लास्टिक सीट। अब ये आप गौर से यहाँ पे देखिएगा तो प्लास्टिक सीट और हमारा कंक्रीट के नीचे यहाँ पे आपको गैप बन जाता है। वहाँ से क्या है कि आपका हवा तो जाएगा ही। दूसरी बात ये कि अगर साइड में यहाँ पे पानी लग रहा है, साइड के यहाँ पे दूसरे साइड में यहाँ जो खाली है अभी खेत आपको दिख रहा है, तो वो उसी गैप से आपके घर में, आपके फर्श में वो पानी घुसेगा उसी गैप से। तो पानी जैसे जैसे घुसेगा तो आपका जो नीचे आपने मिट्टी भरा है या बालू भरा है, तो क्या होगा कि वो फर्श आपका नीचे बैठेगा। तो फर्श नीचे बैठेगा तो आपका जो टाइल्स होता है, पत्थर होता है, वो वहाँ पे दब सकता है, आपका फर्श दब सकता है, आपके घर में सेटलमेंट आ सकता है, आपकी पूरी दीवार में, ऊपर की दीवार में क्रैक आ सकती है। तो इसलिए आपको करना क्या है कि यहाँ पे प्लास्टिक सीट बिल्कुल भी आपको यूज नहीं करनी है। आप ना ही उसके दीवार के साइड में, जैसे मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ, अंदर से पूरी दीवार को कवर किया गया है, वो भी आपको कवर नहीं करनी है। और दूसरी बात कि आपको उसके ऊपर, यानी कि जहाँ पे आपको dpc डालनी है या प्लिंथ बीम डालनी है, तो उसके नीचे आपको प्लास्टिक सीट भी नहीं बिछानी है। सिंपल सा आपको क्या करना है कि वाटर प्रूफिंग केमिकल, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, जितने भी यहाँ दीवार है, देखिए कि यहाँ दीवार नीचे से आई है और उसके ऊपर दो इंच का कंक्रीट का लेयर किया गया है। और उसके ऊपर आप देखिए कि यहाँ पे ब्लैक कलर का आपको दिखाई दे रहा होगा, ये सब यहाँ पे कोल टार यूज किया गया है। जो रोड में हम कोल टार यूज करते हैं वही तारकोल हम यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हैं, उसके ऊपर लगा रहे हैं। अब ये तारकोल क्या करता है कि नीचे से अगर आपका सीलन अगर कंक्रीट तक आ जाता है तो बीच में जो तारकोल होता है वो सीलन को ऊपर नहीं आने देता है, मॉइस्चर को ऊपर नहीं आने देता है, जिससे कि ऊपर की जो दीवार अब इसके ऊपर जो बनेगी उसमें आपका मॉइस्चर नहीं आएगा, सीलन नहीं आएगा, जिससे कि घर का पेंट प्लास्टर नहीं खराब होगा। अब अगर आप चार तारकोल जो होता है बिटुमिन नहीं डालना चाहते हैं तो डॉक्टर फिक्सिट का 301 पीडीक्रीट यूआरपी डाल सकते हैं। 105 जो डॉक्टर फिक्सिट का ये पाउडर आता है ये आप घोल के सीमेंट में डाल सकते हैं, या फिर डैम्प गार्ड आता है डॉक्टर फिक्सिट का, वो आप यूज कर सकते हैं। और dpc डालने के टाइम में एक चीज़ आपको ये ध्यान रखना है कि जो dpc डालेंगे, जैसा आप यहाँ पे देख रहे हैं अब इसके ऊपर दीवार हो रही है, तो dpc के लेवल से नीचे आपको मिट्टी की भराई करनी है। बहुत लोग dpc के लेवल में एकदम ऊपर तक भर देते हैं या dpc के लेवल में भर देते हैं, तो वैसे केस में कोई फ़ायदा नहीं है। मिट्टी जब dpc से ऊपर रहेगी और दीवार जब dpc के ऊपर बनेगा तो मिट्टी और ऊपर की दीवार आपस में कांटेक्ट में आएंगे तो फिर भी मॉइस्चर जो सीलन होता है आपके घर में आएगा। तो इसीलिए आप देखिए यहाँ पे जो हमारा ये dpc है उससे नीचे ही आपको फिलिंग करनी है और वहीं तक आपको उसको फर्श को ख़त्म कर देना है, तब उसके ऊपर आपको दीवार बनानी है।